Welcome back to my channel Multitech P555। Friends, हम अपने मित्र के स्कूल गए थे, उन्होंने बुलाया था चैनल के संबंध के बारे में। तो वहाँ ये बात चली कि आपके वीडियो जो है बहुत अच्छे होते हैं, बहुत इन्फॉर्मेटिव होते हैं, बट बहुत हाई फाई होते हैं। तो इसको आप जो है पहले सिंपल चीज़ बताइए। तो हमने कहा सर कैसे बना के आपको वीडियो दिखाए? कहें सर जैसे आपके स्विच और बल्ब के कनेक्शन के बारे में आप बताइए, इसके बाद थोड़ा स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते रहिए, तब जाके ये सब वीडियो हमारे समझ में आएंगे। बीस लोगों का स्टाफ था, उसमें लगभग फिफ्टी परसेंट लोग स्विच और कनेक्शन के बारे में नहीं जानते, स्विच और बल्ब का कनेक्शन हम कैसे करें। तो बात वही हो गई ना कि जब वन टू थ्री आता नहीं है तो हमें टेबल कहाँ से आएगा। तो इसलिए ये वीडियो हमें बनाना पड़ रहा है। वीडियो सिंपल है, लेकिन बहुत से लोगों को अभी नहीं पता होगा कि स्विच और बल्ब का कनेक्शन हम कैसे करेंगे। इसको हम बहुत इजी वे में आपको समझाएंगे, स्विच और बल्ब के कनेक्शन कैसे किए जाते हैं, विथ प्रैक्टिकल आपको करके हम दिखाएंगे। पहले इसका सर्किट दिखाएंगे, सर्किट डायग्राम कैसे बनता है, उसके बाद प्रैक्टिकल करके आपको दिखाते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हम बोर्ड पे दो फिगर बना लिए हैं। इन्हीं दो फिगर के थ्रू हम आपको इसके कनेक्शन करना बताएंगे और वीडियो लास्ट तक देखिएगा। बोनस पॉइंट हम इस वीडियो के लास्ट में बताएंगे। चलिए ये वाला फिगर देखिए, ये बल्ब है, ये स्विच है और ये दो वायर आए हैं। रेड कलर का वायर हम फेस दिखाए दिखाए हैं और ब्लैक कलर का वायर जो है वो न्यूट्रल वायर है। देखिए कोई भी डिवाइस चलाने के लिए हमें दो वायरों की ज़रूरत पड़ती है, जिसमें एक फेस होता है, एक न्यूट्रल होता है। अब देखिए न्यूट्रल वायर जो मेरा होता है वो डायरेक्ट बल्ब में लग जाएगा। ये देखिए कहीं कोई कट नहीं होता, ये डायरेक्ट जो है, जो भी आपको इक्विपमेंट चलाना है वो डायरेक्ट लगेगा। ये देखिए बल्ब है, पंखा है, जो भी चलाना है तो वो डायरेक्ट लगेगा। और जो फेस वायर फेस वायर होता है वो आ करके पहले स्विच में जाएगा। स्विच में दो पॉइंट दिए होते हैं, तो ये फर्स्ट पॉइंट में लग जाएगा। फिर जो दूसरा पॉइंट है वहाँ से एक और वायर निकलेगा, वो डायरेक्ट बल्ब में लग जाएगा। बल्ब या पंखा जो भी आप चलाना चाहते हैं लग जाएगा। ठीक है, इस टाइप से इसके कनेक्शन होते हैं। कनेक्शन बहुत इजी होते हैं। जैसे हम स्विच ऑन करेंगे तो ये दोनों पॉइंट आपस में कनेक्ट हो जाते हैं, ये ये दोनों पॉइंट कनेक्ट हो जाएंगे और बल्ब ऑन हो जाएगा।
कितना सिंपल कनेक्शन है इसका, ठीक है। अब आइए बोर्ड के कनेक्शन हम कैसे करेंगे। ये बोर्ड है, ये बल्ब लगा हुआ है, हमारे बोर्ड में दो स्विच है, एक सॉकेट है। इसमें हम तीन या चार कितने भी स्विच लगा सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर केवल दो स्विच लगा के आपको दिखाएंगे, नहीं तो समझ में नहीं आएगा, बहुत जटिल कनेक्शन हो जाएंगे। चलिए इसमें भी देखिए, ये जो न्यूट्रल वायर है, ये ब्लैक वाला, ये डायरेक्ट जो है सॉकेट में लग गया, डायरेक्ट, इसमें कोई स्विच नहीं लगता, डायरेक्ट लग गया और यहीं से एक वायर निकल करके बल्ब में चला गया। आप यहाँ, यहाँ से लगा सकते हैं, यहाँ से भी लगा सकते हैं, कहीं से भी बल्ब या दूसरे लोड पे लगा सकते हैं। अब ये फेस वायर जो आएगा हमारा, ये देखिए ये फेस वायर आएगा, ये डायरेक्ट स्विच के निचले वाले पॉइंट पे लग जाएगा। ये देखिए यहाँ से फेस वायर आया, इस पॉइंट पे लग गया, यही वायर निकल करके दूसरे वाले स्विच के नीचे वाले पॉइंट पे लग गया। यहीं से जो ऊपर वाला पॉइंट स्विच का दिया होता है, इससे हम आउटपुट लेते हैं। देखिए दूसरा पॉइंट ये है, यहाँ से निकल करके ये बल्ब में आ गया और इस सॉकेट के लिए इस पॉइंट से निकल करके सॉकेट के इस दूसरे पॉइंट पे लग जाएगा। इसके कनेक्शन इस टाइप से होते हैं। कनेक्शन बहुत इजी है। यहाँ पर आप कितने भी स्विच लगा सकते हैं। जैसे एक और हम स्विच लगा देते तो यही वायर आगे एक्सटेंड होकर के यहाँ पे आ जाता और उससे आउटपुट जो ऊपर वाला पॉइंट होता उससे आउटपुट ले लेते, फैन वगैरह चला सकते थे। और हाँ, बोनस पॉइंट जो हम बता रहे थे ये है कि आपके घर में अगर wiring है, अगर बोर्ड लगा हुआ है, सॉकेट लगा है, तो वहाँ पर अर्थ लगाना मस्ट होता है। अर्थिंग बहुत ज़रूरी घर में। अर्थिंग इसलिए ज़रूरी है कि अगर हमारे यहाँ अर्थ लगा है तो अगर किसी को करंट लगता है तो हल्का झटका लगेगा, 70% झटका कम हो जाता है, कम करंट लगेगा। इसलिए सॉकेट पे अर्थ वायर बहुत ज़रूरी लगाना है। जैसे ये ऊपर सॉकेट में ऊपर वाला पॉइंट अर्थिंग का होता है, ये देखिए हमने इसको ग्रीन से दिखाए हैं, ये देखिए हम इसको ग्रीन से दिखाएं, ये डायरेक्ट धरती में चला जाता है यहाँ पे ज़मीन में। इसलिए घर में अपने अर्थ ज़रूर करवाइए, अर्थिंग मस्ट है। ओके, ये कनेक्शन इसको हम अभी प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे, इसके कनेक्शन कैसे करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, आपको प्रैक्टिकल करके दिखाने के लिए हम यहाँ पूरा सेटअप लगा लिए हैं। देखिए ये बल्ब है, ये स्विच है, ये रेड वायर फेस की पावर सप्लाई है और ब्लैक वायर न्यूट्रल सप्लाई है और यहाँ से पावर से इसको इन वायरों को हम कनेक्ट कर दिए हैं। अब यहाँ देखिए स्विच में दो पॉइंट दिए होते हैं, दो पॉइंट हम दिखाए थे, दो पॉइंट दिए होते हैं।
तो ये रेड वायर आएगा और यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा एक पॉइंट पे नीचे वाले पे। फिर दूसरे पॉइंट से यहाँ एक वायर कनेक्ट करेंगे, ये वायर यहाँ से कनेक्ट हो करके इस होल्डर में कनेक्ट हो जाएगा। होल्डर में भी दो पॉइंट दिए होते हैं, एक फेस का हो जाएगा, एक न्यूट्रल का, और दूसरा जो है ब्लैक वायर दूसरे पॉइंट होल्डर के दूसरे पॉइंट पे कनेक्ट हो करके पावर सप्लाई को चला गया है। ठीक है, और ये पावर सप्लाई से कनेक्ट है। देखिए यहीं से बल्ब स्विच से ऑन हो जाएगा, ऑन हो गया, और यहीं से ऑफ हो जाएगा। ये देखिए ऑन ऑफ। देखिए फ्रेंड्स, ये जो कनेक्शन हम आपको दिखाए हैं करके, ये सिंगल फेस के कनेक्शन हैं। जो हमारे घरों घरों में कनेक्शन होता है वो सिंगल फेस का होता है, उसी के कनेक्शन हम आपको करके दिखाए हैं। और ये बहुत इजी है, आप ध्यान से देखेंगे तो अच्छे से इसके कनेक्शन सीख जाएंगे। फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए। जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान। Bye bye.